क्या आपका अभी एकाउंट ICICI Bank में है? हैसे में ये ख़बर आपको परिशान कर सकती है रिपोर्ट के मताबिक ICICI Bank के लाखो यूजर्स का डेटा लीक हुआ है ये डेटा कोई भी एक्सेस कर शकता था जिससे शिकायत के बाद हटा दिया गया है इसमें यूजर्स के क्रेडिट कार्ड से लेकर पासपूर्ट तक की डेटेल्स मौझूद थी आईए जानते क्या है पुरा मामला डेटा लीक का एक बड़ा मामला सामने आया है रिपोर्ट की माने तो ICICI बैंक के लाखो कस्टमर्स और करमचारियों का डेटा लीक हुआ है रिपोर्ट के मुताबिक एक डिजिटल ओसम बकेट सामने आयी जो मिसकॉन्फिगर थी और इसे आसानी से कोई भी इंटरनेट पर एक्सेस कर सकता था रिपोर्ट के मुताबिक ये क्लाउड स्टोरेज ICICI बैंक का है इसमें 35 लाख फाइल्स मौजूद हैं जिसमें तमाम यूजर का समेदन शिल देटा है साइबर वल्ड में बैंकिंग और फाइनांस से जुड़े फर्म सबसे ज़ादा टार्गेट पर रहते हैं स्कैमर्स कई तरह से लोगों से ठगी के फिराक में रहते हैं ऐसे में किसी बैंक के कस्टमर्स का डेटा लीक होना बड़ी लापरवाही है ICICI बैंक की इस गलती की वज़े से लाखों यूजर्स की परसनल डीटेल लीक हो सकती है अगर साइबर फ्रॉट के हाथ ये डेटा लग जाता है तो इसे बैंक और उसके क्लाइंट्स को काफे नुक्षान हो सकता है हलांकि रिपोर्ट में बताया गया है कि जैसे ही इस मामले की जायनकारी बैंक और CERT इन इंडियन कॉम्प्यूटर एमर्जंसी रिस्पॉंस टीम को दी गई इसे तुरंथ ही ठीक कर लिया गया है गिरो रिपोर्ट ची एस टीवी तो महरास्ट्र में उठा राजनेतिक तूफान अभी शान्त नहीं हुआ है NCP नेता शरद पवार ने अब भतीजे अजित पवार के उपर दाउद चलते हुए अपनी ताका दिखाई है क्या है मामला देखते हैं अंदर की बात में रश्यवादी कॉंग्रिस पार्टी में सब ठीक नहीं चल रहा है पाटी नेता शरद पवार और भतीजे अजित पवार के बीच तनाव की खबरे सुर्खियों में है पिछले दिनों दोनों पक्षों ने विवाद की सुर्खियों को शांत करने की कोशिश की थी लेकिन ऐसा लगता है कि यह काम्याब नहीं हुई है पूने में होने वाली संभागिया बैठक से अजित पवार का नाम काट दिया गया है इसे शरत पवार के अपनी ताका दिखानी के रूप में देखा जा रहा है फूने में होने वाले इस बैठक में कारे करताओं को बीजेपी शिवसेना वाली सरकार की नीतियों के विरोध में गुट्टी पिलाई जानी है इस बैठक में एंसीपी के मुख्या शरत पवार भी होंगे अनिल देश्मक और छगन भुजबल भी होंगे लेकिन अजित पवार नहीं होंगे मुंबई की एक पाटी में शरत पवार और छोटे पवार एक इफतार पाटी में मिले तो लगा की सब शान्त हो गया लेकिन तब तक उद्धव ठाकरे गुट की शिवसीना की एंट्री भी इसमें हो गई थी इससे एक बात तो साफ है कि महाराश्य में उठा राजुनितिक दुफान अभी शान्त नहीं हुआ है अब अजित पवार के अगले कदम का इंतजार करना होगा बीरो रिपोर्ट जी एस तारूट पार्टी को लिंगायत विरोधी करार देने की कॉंग्रेस के दावे का जवाब देने के लिए चुनावी राजु करनाटक में लिंगायत मुख्यमंत्री अभियान शुरू करने की वकालत की है राजुनीतिक रूप से प्रभावशाली लिंगायत समुदाय राजु की आबादी का लगबग 17 प्रतिशत है इस समुदाय के ज़्यादतर लोग राजु के उतरी हिस्सों में हैं बीजेपी इन्हें अपने मजबूत समर्थक वर्ग के तौर पर देखती है इस बैठक में कॉंग्रेस का मुकाबला करने के लिए एक सुझाव दिया गया कि पार्टी को लिंगायत समुदाय के नेता को अगले मुख्यमंतरी के रूप में पेश करना चाहिए और मजबूती से यह अभ्यान चलाना चाहिए ऐसे में उसके सत्ता में आने की सीती में अगला मुख्यमंतरी लिंगायत समुदाय का ही होगा इस बात के मुख्यमंतरी बसवराज बुमाई ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए पुश्ची की है उनके मुताविक बैठक में कुछ मुद्दो पर कॉंग्रेस की फैलाई ज़ा रही भ्रामक सुचनाव का द्रड़ता से मुकाबला करने का निर्ड़े लिया गया विरो रिपोर्ट जी एस टीवी वरिष्च लिंगायत नेता उन्हें सत्ता दूड पार्टी को लिंगायत विरोधी करार देने के कॉंग्रेस के दावे का जवाब देने के लिए चुनावी राजे कंडाटक में लिंगायत मुक्खेमंतरी अभ्यान शुरू करने की वकालत की है राजनितिक रूप से प्रभावशाली लिंगायत समुदाई करनाटक के आबादी का लगबग 70 प्रभीसत है इस समुदाई के ज्यादातर लोग राजे के उत्तरी हिस्सों में रहते हैं बीजेपी इन्हें अपने मजबूत समर्थख वर्क के तौर पर देखती है वरिष्ट लिंगायत नेता जग्दिश शेटार और लक्ष्मन सावदी ने 10 माई को होने वाले विदान सबाचुनाव में टिकिट नहीं मिलने पर बीजेपी छोड़ दी और कॉंग्रेस में शामिल हो गए कॉंग्रेस तभी से बीजेपी पर लिंगायतों के साथ अन्याय करने और उसके लिंगायत विरोधी होने के आरोप लगा रही है इसके मद्दे नजर सत्ता रुड पार्टी नुकसान से भरपाई की कोशिसों में जुट गई है बीजेपी के लिंगायत नेताओं ने करनाटक में कद्दावर नेता और पुर्व मुख्यमंत्री बीएस यदे उरोपा के आवास पर एक बैठक की इस बैठक में कॉंग्रेस का मुकाबला करने के लिए यह सुजाओ दिया गया कि पार्टी को लिंगायत समुदाई के नेता को अगले मुख्यमंत्री के रूप में पेश करना चाहिए और मजबूदी से यहाँ अभ्यान चलाना चाहिए ऐसे में उसके सत्ता में आने की स्थिती में अगला मुख्यमंत्री लिंगायत समुदाई का ही होगा इस बात की मुख्यमंत्री बसवराद बंबै ने पुष्टी की है उनके मुताबिक बैटेक में कुछ मुद्दो पर कॉंग्रेस की फैलाई जा रही ब्रामक सुचनाओं का ध्रटसा से मुकाबला करने का निर्णे लिया गया मुख्यमंत्री ने कहा कि कॉंग्रेस ने वरिष्ट लिंगायत निताओं के साथ कैसा व्यावर किया इसके कई उदारण है और लोग यह नहीं भूलेंगे कि कैसे कॉंग्रेस ने पांच साल पहले वर्ट बेंक बनाने के लिए समुदाई को तोड़ने की कोशिश की थी वह मैंने कहा बीजेपी में सबी के लिए सम्मान और आउसर है उन्होंने आरूप लगाया कि कॉंग्रेस ने दलीतो लिंगायतो और पिछड़े वर्गों को दोका दिया है बिरो रिपोर्ट GSTP जैल में बंद 300 से अधिक लोगों को 15,000 रुपे मासिक पैंशन देगी मुख्यमंद्री हमंद विश्वा सर्मा की अधिक्षता में कैबिनेट की बैठे के बाद गोशित किया गया कि राजी सरकार आपाद काल के दोरान जैल में बंद लोगों को लोगतंत्र सेना नी मानती है लोगतंत्र के प्रती उनके युगदान को पहचानने के लिए असम कैबिनेट ने आज 301 लोगों को मासिक पैंशन देने की मंजूरी दी उन्हें प्रती माह 15,000 रुपे मिलेंगे यदि व्यक्ति नहीं है तो उसकी पत्नी को राशी मिलेगी और यदि दोनों की मुरूत्य हो गई है तो उनकी अव विवाहित बेटी को यह राशी मिलेगी हालाकि असम सरकार की ओर से दावा किया गया कि भारत में कही राजिय आपातकाल के दोरान जैल में बंद लोगों को पैंशन दे रहे हैं लेकिन असम द्वारा दी जाने वाली राशी सबसे अधिक है आपातकल दतकल इन प्रदान मंत्री इंदिरा गांधी द्वारा 1945 से लेकर 1977 तक 21 महिन तक की अवली के लिए लगाया गया था बिरो रिपोर्ट जी एस टेवी इस साल देश में 12500 किलोमीटर राजमार्गों का विकास और निर्मान होगा सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्राले ने वर्तमान वितवर्ष के लिए या लक्ष पाने की योजना बनाई है वितवर्स 2023 के लिए मंत्राले ने 12,500 किलोमीटर लंबे राजमार्गों के निर्मान और 12,000 किलोमीटर लंबे राजमार्ग के विकास के परियूजना आवन टित करने का लक्ष रखा है इस क्रम में वितवर्स 2023 में बुनियादी धाचा निवेश ट्रस्ट के जरिये 10,000 करूड रूप्य जुटाने की यूजना भी सामिल है मंत्राले ने 31 मार्च को समाप्त वितवर्स में बताये गए राजमार्गों का अभी ब्योरा नहीं जारी किया इससे पहले वितवर्स 2021 में उषने 10,457 किलोमीटर वर्स 2021 में 13,327 किलोमीटर और वर्स 2019-20 में 10,237 किलोमीटर राजमार्ग बनाये थे नव निरमीत राजमार्गों पर वाहनों को लेंग में चलने के लिए साइनबोड और रोड मार्गिंग के विश्वस्तरिय मानकों का पालन किया जा रहा है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेक्स वेपर वैस्विक मानकों के अनुरूप साइन बोड एवं रोल मार्किंग को अंतिम रूप दिया जा रहा है। आगे चल कर सभी राष्ट्रिय राज मार्गों पर भी इन मानकों को लागू करने की यूज ना है।